मंडी जिला के नीर चौक स्थित निशांत गेस्ट हाउज में आयोजित जिला मंडी प्रात्मिक शिक्षक संग के त्रिवार्शिक चुनाव में इंदर सिंग भारदवाज ने अपने प्रतिदुन्दी जगदीश राणा को हराकर जिला धक्ष का पद अपने नाम किया चुनाव परणाम खोशित होने के उपरामत इंदर सिंग भारदवाज ने कारेकारनी के सदर्शियों के साथ शपत भी ग्रहन की और संग के लिए पूरी इमानदारी वन निश्टा से काम करने का संग के सदर्शियों को भरोसा भी दिलवाया इस अफसर पर अपने संबोधन में इंदर सिंग भारदवाज ने कहा कि संग की और से जो जिम्मिदारी उने दी गई है और संग के सदर्शियों ने जो उन पर भरोसा जताया है उसका वे पूरी इमानदारी और निश्टा के साथ काम करेंगे उन्होंने कहा कि करमचारियों की समस्याओं को लेकर सरकार के समक्ष परभावी डंग से रखा जाएगा और उनका निक्टारा करवाने के प्रयास भी किये जाएंगे इस अफसर पर हेमराज ठाकुर को परदेश डेलीगेट के रूपे भी चैनित किया गया उन्होंने भी सभी सदर्शियों का इसे दायत्तव देने के लिए आभार व्यक्त किया आपको बता दें कि जिला प्रात्मिक शिक्षक संग के जिला अध्यक्ष इंदर सिंग भार वाज और परदेश डेलीगेट के रूप में चुने गए हेमराज ठाकुर मुख्यमंतरी जैराम ठाकुर के ग्रियक शेतर से संबंद रखते हैं और मुख्यमंतरी के करीबी माने जाते हैं ऐसे मैं इन दोनों के संग के सदर्शियों को शिक्षकों की समस्यों का निप्टारा होने की कुछ ज़्यादा उमीद है इस उमीदों पर दोनों ही शिक्षिक नेता कितने खरे उतरते हैं ये तो आने वाला समय ही बताएगा राजिसबा सांसद जगत परकाश नड़ा को भाजपा कारेकारी अध्यक्ष बनाने पर शिक्षमंतरी सुरेश भारद्वाज ने बधाई दी और कहा कि जगत परकाश नड़ा के नेतिरतों में पार्टी और ज़्यादा विकास की दिशा में आगे बढ़ेगी और उंचाईयों को छुएगी शिक्षमंतरी सुरेश भारद्वाज ने पालंपूर में पतरकारों को संबोधित करते हुए कहा कि परदेश सरकार स्कूलों में गुनवत्ता युक्त शिक्षा परदान करने के लिए प्रतिबद है इसके लिए हर उचित कदम भी उठाए जा रही है पालंपूर में पतरकारों के साथ बादचीत के दुरान उन्होंने कहा कि अभी बापकों का रुज़ान निजी स्कूलों की ओर बढ़ रहा है जिससे ध्यान में रखकर ऐसे सर्वे करवाए गए हैं सर्वे के आधार पर कुछ नए प्रियास भी किये जाएंगे और 3391 सरकारी स्कूलों में प्री प्राइमरी कक्षाएं शुरू की गई है इसके अच्छे परणाम सामने आये हैं और करीब 48,000 चात्रों ने प्रवेश लिया है इस साल 3.500 और स्कूलों में प्री प्राइमरी कक्षाएं शुरू करवाने की अनुमती भी दी गई है इन कक्षाओं के लिए स्कूलों में तेनाद शिक्षक अपना पूरा सयोग भी दे रहे हैं शिक्षामंतरी सुरेश भार्दवाज ने कहा कि प्रदेश में अटल आदर्श आवासिय स्कूल योजना के तहत गत वर्ष 10 और इस साल 15 स्कूलों की घोशनाएं की गई हैं कांगडा जिला के जैसिंगपूर में भी इसके लिए जगा कोच चैनित किया गया है इन स्कूलों में संबंदित क्षेतरों के सरकारी स्कूलों में शिक्षा ग्रेंड करने वाले चातरों को मेरिट के आधार पर प्रवेश दिया जाएगा उन्होंने कहा कि सरकारी स्कूलों में योगा, जैस, संस्कृतव, संगीत को भड़ावाद दिया जाएगा सरकारी स्कूलों में NCRT की किताबیں पढ़ाई जाएंगी और नीजी स्कूलों को भी बोर द्वारा छपाई गई NCRT की किताबें लगाने के लिए प्रोच साहित किया जाएगा उन्होंने कहा कि स्कूलों में छुटियों का शेडूल सभी संबंदित क्षेतरों से राय लेने के बाद ही तै किया जाएगा शिक्षा मंतरी ने कहा कि स्कूलों के खेल कलेंडर की समिक्षा की जाएगी परदेश सरकार ने पिछले वर्ष हर स्कूल में पांच हजार से लेकर बीस हजार खेलों के लिए दिये थे और इस वर्ष भी दिये जाएगे शिमला जिला के रामपूर भुषेहर में 14 वर्ष से कम आयू वर्ष के छातर चातराओं के खेलों के दौरान के लिए प्रत्योगीता आकर्स्यम का केंद रही है बीबिन स्कूलों से आये छातर एवम छातरा वर्ष की अलग अलग योग परत्योगीताएं करवाई गई आयोजकों ने बताया कि उनका प्रयास है कि योग को सभी अपनाएं। इस तरह की पर्तियोविताएं कराकर स्कूलों और छातरों में योग के प्रतिरुजहान बढ़ाया जाएगा। उन्होंने बताया कि दूर दराज के स्कूलों तक योग का प्रचार परसार होगा तो आम ग्रामीन भी इस दिसा में सजग होंगे योग शिक्षक रविंदर सिंग ने बताया कि रामपूर में 14 वर्ष से कम आयूवर के चातर चातराओं की खंड स्करिय खेल प्रत्योगिताओं के दौरान योग प्रत्योगिताओं करवाएगी उनका मकसद है कि योग को अधिक से अधिक स्कूलों तक पहुंचाना